नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमन, स्वागत करता हूं फिर से मेरे एक न्यू वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को ये ऑटो स्विच है, देख सकते हैं oil starter में कैसे लगाना है। इस वीडियो में आप लोगों को पूरा प्रैक्टिकल के साथ चालू करके सिखाने वाला हूं। तो वीडियो को स्किप मत कीजिए, बहुत ही छोटा वीडियो है, पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो ये साइड में दिखा रहा हूँ ये तीन फेज इनपुट है, रेड येलो ब्लू, और ये साइड में मोटर का आउटपुट है रेड येलो ब्लू। तो यहाँ पे देख सकते हैं क्लियर दिख रहा है, और ये वाला देख सकते हैं स्टॉप बटन है, और ये साइड देख सकते हैं स्टार्ट बटन है। बस इतना ही है। फिर इसको आपको कैसे ऑटो स्विच लगाना है तो आगे देखिए, पूरा क्लियरली आपको फिटिंग करने को सीखने को मिल जाएगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए मैं ऑटो स्विच का वायर दिखा देता हूँ पहले आप लोगों को। ये रेड येलो ब्लू है तीनों फेज का, आपको तीनों फेज में लगा लेना है अच्छे तरह से। जो टर्मिनल रहता है इनपुट का, रेड येलो ब्लू जो टर्मिनल है यहाँ पे देख सकते हैं, तो वैसा ही सेम लगा लेना है जो इनपुट केबल के साथ। यहाँ पे देखिए, तो रेड वाला को मैं लगा देता हूँ यहाँ पे, और अच्छे तरह से फ्रेंड टाइट कर लेना है, थोड़ा भी लूज कांटेक्ट नहीं रहना चाहिए। ऑटो को फ्रेंड्स तीन फेज सही से मिलना चाहिए, नहीं तो ये काम नहीं करेगा। तो इसके लिए तीनों कनेक्शन जो ऑटो का जो वायर जोड़ेंगे इसको अच्छे से टाइट कर लेना है फ्रेंड्स। यहाँ पे देख सकते हैं मैं कैसे टाइट कर रहा हूँ, अच्छे तरह से हाथ में पकड़ के उसको टाइट कर लेना है, थोड़ा भी लूज नहीं रहना चाहिए फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं एक एक करके तीनों वायर को R one, R two, R three में लगा लेना रहा हूँ। यहाँ पे देखिए येलो को बीच में रखना है और रेड को एक साइड में और ब्लू को एक साइड में। अगर आपका ऑटो चालू नहीं होता है, फॉल्टी दिखा रहा है अगर लाइट, तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, ये जो ब्लू है और रेड को चेंज कर लेना है। ब्लू के जगह पे रेड लगाना है, रेड के जगह पे ब्लू लगाना है फ्रेंड्स। इतना ही कर लेना है, बाकी आपको और कुछ नहीं करना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देख सकते हैं तीनों वायर को मैं अच्छे तरह से लगा दिया हूँ, रेड येलो ब्लू। अभी हमारा कनेक्शन हो चुका है। फिर अभी और चार वायर है, मैं आप लोगों को वो दिखा देता हूँ कैसे लगाना है। यहाँ पे देख सकते हैं दो ब्लैक है, दो वाइट है। तो फ्रेंड्स जो ब्लैक वाला है और वाइट वाला है वो कहाँ से आता है मैं आप लोगों को थोड़ा दिखा देता हूँ यहाँ से। तो यहाँ पे ऑटो में देख सकते हैं एन वी लिखा है और एस वन एस टू लिखा है। तो फ्रेंड्स एन वी जो है in series with no volt coil लिखा है और जो एस वन एस टू है अक्रॉस ऑन पुश बटन। तो अभी देखिए ये वाला जो दो ब्लैक है, ये जो हमारा S one S two switch को जाएगा ऑन बटन, और ये व्हाइट वाला जो है एन वी कॉयल का सीरीज में लगेगा। तो अभी जो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यही चार वायर जो है इसको कैसे कनेक्शन करना है ये वेरी इंपॉर्टेंट रहता है और यही सीखने के लिए रहता है। बाकी जो तीन वायर था हमारा रेड येलो ब्लू, वो तीनों को फेज में ही लगाना है। बाकी ये जो चार वायर है इसको ही आपको सीखना है कहाँ पे लगाना है स्विच में। तो ठीक है फ्रेंड्स, अभी आगे देखिए मैं कहाँ पे किसको लगाता हूँ और आप लोगों को अच्छे से बता देता हूँ कहाँ पे किसको लगाना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक ब्लैक वायर मैं ले लिया जो एस वन एस टू का है, एक जो स्टार्ट स्विच है वहाँ पे एक टर्मिनल पे लगा रहा हूँ और वो भी लेफ़्ट साइड जो टर्मिनल है वहाँ पे लगा रहा हूँ। वो आपको ध्यान से देखना है यहाँ पे यहाँ पे देख लीजिए अच्छे से दिख रहा है। और यहाँ यहाँ पे जो स्क्रू ड्राइवर से मैं टाइट कर लेता हूँ अच्छे से। दोस्तों एक रिक्वेस्ट है, पूरा काम सीखना चाहते हैं तो वीडियो को स्किप मत कीजिए, पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए और आपको पूरा जो काम है फ्रेंड्स सीखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जो मेरा पहला टर्मिनल का जो वायर था मैं अभी यहाँ पे टाइट कर चुका हूँ, अभी अच्छे से लगा देना है ऐसे मैं जैसे टाइट कर रहा हूँ। फिर अभी सेकंड वाला टर्मिनल में लगाना है और यहाँ पे जो एक लूप लगा हुआ रहता है उसको निकाल देना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला लूप लगा हुआ था स्टार्ट बटन से स्टॉप बटन को, इसको इसको निकाल देना है। फिर यहाँ पे क्या कर लेना है, एक ब्लैक वायर और एक व्हाइट वाला, तो एन एन वी का और एक एस वन एस टू का एक वायर को आपको कॉमन कर लेना है। फिर जो हमारा स्टार्ट बटन है वहाँ पे जो सेकंड वाला टर्मिनल है वहाँ पे लगाना है, यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे लगा के इसको टाइट कर लेना है। तो दोस्तों ये होने के बाद हमारा और एक ही वायर बचता है, यहाँ पे देख सकते हैं व्हाइट वाला, तो इसको लगाना है फ्रेंड्स। तो इसको यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला जो रेड पुश बटन है, जो ऑफ पुश बटन यहाँ पे लगाना है। जो लेफ्ट वाला टर्मिनल है यहाँ पे देख सकते हैं जहाँ से हम लोग लूप निकाले थे वहाँ पे लगा देना है। तो इसको लगा के अच्छे तरह से टाइट कर देना है फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये हमारा जो 7 वायर ऑटो का कनेक्शन पूरा हो चुका है। जहाँ पे हमको कनेक्शन करना था वहाँ पे मैं वायर लगा चुका हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं अच्छी तरह से, तो पूरा क्लियर दिख रहा है आप लोगों को। तो अभी इसको सप्लाई देंगे। तो यहाँ पे मैं जो फ्यूज़ था इसका लगा देता हूँ, किटकैट यहाँ पे देख सकते हैं फ्यूज लगा देता हूँ। फिर यहाँ पे जो ऑटो स्विच है देख सकते हैं फ्रेंड्स, सब लाइट जो जलना चाहिए जल गया है। यहाँ पे सब हेल्थी है, कुछ भी फॉल्टी नहीं है। अगर फेज का कुछ उल्टा था, रहता था तो यहाँ पे फॉल्टी करके अलार्म आता था, तो एक लाइट जलता था। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऐसा करके करना है। मैं पहले भी बता चुका हूँ आप लोगों को, अगर फेज फेलियर या फेज फॉल्टी आ रहा है तो रेड और ब्लू को आप चेंज कर लीजिए तो ठीक हो जाएगा। तो अभी यहाँ पे थोड़ा डिले टाइम अभी जो था हमारा ख़त्म हो चुका है। यहाँ पे देखिए तो ग्रीन वाला जो लाइट है जल चुका है। तो अभी मैं ऑटो को चालू कर देता हूँ। तो देखिए अभी स्टार्टर भी ऑन हो गया है, हमारा मोटर भी ऑन हो चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप कोई भी oil starter में ऑटो स्विच का कनेक्शन कर सकते हैं। तो और एक टाइप का ऑटो स्विच कनेक्शन आता है oil starter का, तो वो भी मैं आपको जल्दी बहुत और एक वीडियो बना के दिखाने वाला हूँ। तो अभी यहाँ पे देख लीजिए पानी कैसा आ रहा है मोटर से, बहुत ही अच्छी तरह से पानी गिर रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं। और फ्रेंड्स ये एक साढ़े सात एच पी का मोटर है, तो अभी देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरह से पानी आ रहा है। आशा करता हूँ फ्रेंड्स वीडियो में बहुत कुछ सीखने को मिला होगा आप लोगों को। वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल पर नए हैं तो जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं और एक न्यू वीडियो में, धन्यवाद।